हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे PRESCRIPTION के टॉपिक पे। आखिर जो है वो PRESCRIPTION होती क्या है, तो उसकी डेफिनेशन की बात करते हैं। तो PRESCRIPTION is an order written by a physician, dentist और any registered practitioner to a pharmacist to compound dispense a specific medication for the patient. तो प्रैक्टिस जो प्रैक्टिशनर होते हैं, मेडिकल प्रैक्टिशनर होते हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हो गए, चाहे वो डेंटिस्ट हो गए, चाहे वो फिजिशियंस हो गए, तो वो एक रिटर्न में एक ऑर्डर लिख के देते हैं। किसके लिए? फार्मासिस्ट के लिए, जिसमें उन्होंने डिफरेंट टाइप ऑफ जो ड्रग्स जो प्रिस्क्राइब किए गए होते हैं पेशेंट के लिए, डिफरेंट टाइप ऑफ इंग्रेडिएंट्स जो है वो उसमें मेंशन रहते हैं। तो उसके बाद जो है वो जो PRESCRIPTION होती है वो फार्मासिस्ट के पास जाती है, जिसके बाद जो है पेशेंट को जो है ड्रग्स वो डिस्पेंस किए जाते हैं। तो the order is accomplished by directions for the pharmacist. तो जो ऑर्डर होता है, यानी कि जो PRESCRIPTION होती है, उसमें जो डायरेक्शन जो दी होती हैं, किसके लिए दी होती हैं? फार्मासिस्ट के लिए दी होती हैं। इन डायरेक्शन में ये बताया गया होता है कि किस टाइप की PRESCRIPTION या प्रेपरेशंस, जैसे कि वो लिक्विड में देनी है, टैबलेट में देनी है, तो उस टाइप की जो प्रेपरेशन, प्रेपरेशंस होती हैं उसको भी डिस्क्राइब किया गया होता है किसमें, PRESCRIPTION में फार्मासिस्ट के लिए, और फार्मासिस्ट उनको प्रिपेयर करके जो है वो पेशेंट, पेशेंट को देता है। तो नेक्स्ट हमारा जो पार्ट आ जाएगा वो आ जाएगा डिफरेंट पार्ट्स ऑफ PRESCRIPTION। जो PRESCRIPTION होती है, जो एक पर्ची होती है डॉक्टर की, तो उस पे जो है वो डिफरेंट टाइप ऑफ PRESCRIPTION जो उसके पार्ट्स रहते हैं। फर्स्ट जो है वो डेट मेंशन रहती है, उसके बाद जो है वो पेशेंट का जो डाटा होता है, बायोडाटा है, वो मेंशन रहता है, तो उसको हम डिस्क्राइब करेंगे। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे पार्ट्स ऑफ PRESCRIPTION। तो जो सबसे पहला जो पार्ट रहता है PRESCRIPTION का वो होता है डेट, यानी कि जिस डेट को जो PRESCRIPTION लिखी गई है प्रिस्क्राइबर द्वारा या डॉक्टर द्वारा, तो उस दिन की जो है वो डेट जो है वो मेंशन रहनी चाहिए PRESCRIPTION पे। दूसरे नंबर पे जो है पेशेंट का नेम होना चाहिए, उसकी एज होनी चाहिए और उसका सेक्स, यानी कि वो मेल है फीमेल है। उसके बाद जो है उसका एड्रेस होना चाहिए पेशेंट का। थर्ड नंबर पे सब्सक्रिप्शन होता है, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट। उसके बाद इंक्रिप्शन होता है और फिफ्थ नंबर पे हमारा आ गया सब्सक्रिप्शन। सिक्स नंबर पे हमारा आ गया सिग्नेचरा एंड सेवन्थ नंबर पे आ गया हमारा signature, address and registered number of prescriber. जो प्रिस्क्राइब कर रहा है मेडिसिन उसका एक रजिस्ट्रेशन जो है नंबर रहता है, वो भी उसमें मेंशन होना चाहिए।
तो नेक्स्ट हमारे पास ये स्लाइड है, इसमें हम देख पा रहे हैं कि सबसे ऊपर जो है वो डेट मेंशन है, उसके बाद जो है पेशेंट का नेम, एज, वेट वगैरह जो है वो मेंशन रहता है। उसके पास, उसके बाद जो हमारा है आर एक्स यानी कि सुपर सब्सक्रिप्शन बोलते हैं। इसके बाद हमारा इन सब्सक्रिप्शन आ जाता है। तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें जो है वो ड्रग की डोज और उसका नेम लिखा रहता है। उसके बाद आ जाता है हमारा सब्सक्रिप्शन। तो सब्सक्रिप्शन में जो हमारा वो हो जाता है, इसमें हमें ये पता चलता है कि जो ड्रग है वो टैबलेट फॉर्म में है या सिरप के फॉर्म में है या सस्पेंशन के फॉर्म है फॉर्म में है। और ये हमारा सस्पेंशन के फॉर्म में है, टैबलेट के फॉर्म में है, तो ये हमें पता चलता है सब्सक्रिप्शन में। उसके उसके बाद हमारा आ जाता है जो सिक्स जो हमारा पार्ट रहता है सब्सक्रिप्शन का, वो होता है सिग्नेचरा। तो सिग्नेचरा में हमें ये पता चलता है जैसे कि इसमें मेंशन किया हुआ है पी I D यानी कि two times a day. B I D की फुल फॉर्म का मीनिंग रहता है यानी कि टू टाइम्स ए डे, और लिखा हुआ है five days to five days, तो पाँच दिन तक लेनी है, दिन में दो बार। उसके बाद जो हमारा सेवन्थ पार्ट है वो है सिग्नेचर। तो इसमें जो रहता है वो जो प्रिस्क्राइबर है, चाहे वो फिजिशियन है चाहे वो डेंटिस्ट है, तो उसके जो है वो सिग्नेचर रहने चाहिए। और उसके बाद एट्थ नंबर पे उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो होना चाहिए, और सील यानी कि जो रबर स्टैंप है अगर अवेलेबल हो तो वो भी उस पर रहनी चाहिए प्रिस्क्रिप्शन की पर्ची पे, यानी कि जो डॉक्टर की पर्ची रहती है उसमें उसका रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा डॉक्टर्स को यानी कि प्रिस्क्राइबर्स को प्रोवाइड किया गया होता है वो रहना चाहिए, और साथ में जो है रबर स्टैंप की सील रहनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा आ गया, अभी हम डिटेल में देखेंगे कि अगर अगर जो डेट रहती है प्रिस्क्रिप्शन पे वो क्यों इम्पॉर्टेंट होती है, क्यों जो डेट है वो मेंशन रहनी चाहिए प्रिस्क्रिप्शन पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे date of on the prescription help a pharmacist to find out the cases where the prescription is brought for dispensing long time after its issue. तो कई बार क्या होता है जो फार्मासिस्ट को जो है वो प्रिस्क्रिप्शन जब तक उसके पास पहुंचती पहुंचती है तो तब तक उसको बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका होता है प्रिस्क्रिप्शन को लिखे हुए, तो जिसकी वजह से जो है फार्मासिस्ट को दिक्कत आ सकती है उसको डिस्पेंस करते टाइम, जहाँ पेशेंट को जो है वो जो ड्रग्स जो है उनको देते टाइम उसको जो है वो दिक्कत आ सकती है। कुछ टाइम पे जब फार्मासिस्ट को ये दिखता है कि कुछ जो ड्रग्स जो हैं प्रिस्क्रिप्शन में लिखे गए हैं, नारकोटिक ड्रग या हैबिट फॉर्मिंग ड्रग जैसे कि जिनमें कैफीन रहता है, जहाँ और जो जैसे कि जिनकी हैबिट हो सकती है किसी पेशेंट्स को, जैसे कि ट्रामाडोल्स वगैरह जो इस टाइप की जो मेडिसिन्स रहती हैं, तो उस टाइप की जो प्रिस्क्रिप्शन को डिस्पेंस करते टाइम फार्मासिस्ट को हेल्प करता है, उसको ये पता चलता है डेट को देख के कि आखिर ये प्रिस्क्रिप्शन कितने दिन पुरानी है। कई बार जो है पेशेंट्स जो है वो बहुत पुरानी प्रिस्क्रिप्शन लेके आ जाते हैं ताकि उनको वो ड्रग मिल जाए और वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि क्योंकि उनको उसकी हैबिट हो चुकी होती है। तो इस चीज़ को देखते हुए जो है फार्मासिस्ट डेट को देख के ये पता कर सकता है कि आखिर ये प्रिस्क्रिप्शन कितनी पुरानी है और इससे उसको ये भी पता चल जाता है कि आगे अभी जो पेशेंट को वो उस ड्रग की जो है वो नीड है भी या नहीं है। तो जो डेट जो है वो प्रिस्क्रिप्शन पे मेंशन होनी चाहिए। तो आपको बस इतना याद रखना है कि डेट का होने का फ़ंक्शन सिर्फ़ इतना है कि कुछ टाइम पे जब जो नारकोटिक ड्रग या हैबिट फार्मिंग जो ड्रग्स होते हैं तो वो पेशेंट जो है बार बार उनको परचेज़ नहीं कर ले पुरानी किसी प्रिस्क्रिप्शन के नाम पे। तो उसी से बचने के लिए जो है वो फार्मासिस्ट को जो डेट है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, जो प्रिस्क्रिप्शन पे लिखी रहती है। उसको उसको, उससे फार्मासिस्ट को ये पता चलता है कि आखिर ये प्रिस्क्रिप्शन कितनी पुरानी है और क्या उस जो इंडिविजुअल या जो पेशेंट है उसको अभी भी उन ड्रग की नीड है या नहीं है। तो इसको आप सिंपली वर्ड में इतना याद रख सकते हो कि जो नारकोटिक और जो हैबिट फार्मिंग जो ड्रग्स होते हैं उनको डिस्पेंस करते टाइम जो है फार्मासिस्ट को ये हेल्प करती है कि कोई पेशेंट उनका मिसयूज ना कर ले ड्रग्स का। तो नेक्स्ट जो हमारा जो प्रिस्क्रिप्शन पे जो सेक्शन रहती है, जहाँ जो पार्ट रहता है, उसमें जो है पेशेंट का नेम हो गया, एज होगी, सेक्स हो गया और जो है एड्रेस जो है वो मेंशन रहता है। तो इससे जो है वो फार्मासिस्ट को जो कई बार क्या होता है कि वो ड्रग जब डिस्पेंस कर रहा होता है तो ये गुंजाइश रहती है जहाँ ऐसा रहता है कि कई बार जो है मिस्टेक की वजह से वो ड्रग किसी और पेशेंट को चला जाता है। तो अगर उसमें फुल नेम मेंशन होगा और उसका एज मेंशन होगा तो बहुत हद तक जो है ये एरर जो है, ये गलती जो है वो टल सकती है, क्योंकि वो उसके नेम को मैच करेगा, उसकी एज को मैच करके उसको ड्रग जो है वो डिस्पेंस करेगा। तो इससे जो है बहुत हद तक जो है वो मिस्टेक को टाला जा सकता है, जो कि दो पेशेंट्स के बीच में हो सकती है उनको, उनके नेम सेम होने की वजह से या उनकी एज जो है सेम होने की वजह से। तो इसीलिए जो है वो प्रिस्क्रिप्शन पे नेम, एड्रेस और नेम भी फुल नेम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सर नेम लिख दिया तो सर नेम ज़्यादातर लोगों का सेम रहता है, तो इसीलिए जो है वो फुल नेम होना ज़रूरी है।
तो सिमिलरली अगर बात की जाए एज की तो एज अगर किसी चाइल्ड को कोई प्रिस्क्रिप्शन डिस्पेंस करनी है, फार्मासिस्ट को कोई दवाई ड्रग देना है तो उस वो ईज़िली डोज का पता कर सकता है जब प्रिस्क्रिप्शन पे उसकी एज मेंशन होगी तो। वहीं अगर बात की जाए एड्रेस की तो एड्रेस तब भी हेल्पफुल होता है जब एक फार्मासिस्ट किसी मेडिसिन को उनके घर तक डिलीवर करवा रहा हो, या फिर कई बार क्या होता है सेम पेशेंट के जो है नेम रहते हैं, सेम ही जो उनकी एज भी रहती है, और उस टाइप की जो कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए जो है वो फार्मासिस्ट उनके जो है एड्रेस को चेक करके उनको जो है सेपरेटली जो है मेडिसिन डिस्पेंस कर सकता है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे सुपर स्क्रिप्शन। तो सुपर स्क्रिप्शन की अगर बात की जाए तो ये रिप्रेजेंट किया जाता है किसके सिंबल से, आर एक्स के सिंबल से। तो पहले जो मिथोलॉजी जहाँ जो सुपरस्टिशियस जो लोग थे पुराने टाइम पे, या आज भी कुछ लोग जो है उनका मानना है कि आर एक्स जो है वो गॉड को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि जो कुछ लोग मानते थे जो आर एक्स है वो डॉक्टर इसलिए लिखता है कि वो सबसे पहले जो है वो गॉड को thanks करता है प्रिस्क्रिप्शन को लिखने से पहले, मगर ऐसा नहीं था, ये एक मिथ था।
तो है।
और ये माना जाता था कि जो आर एक्स है वो प्रे करता है जुपिटर को, जुपिटर यानी कि जो गॉड है हीलिंग का, यानी कि इलाज करने का जो गॉड है, इलाज जो बीमारियों को दूर करता है, उसका गॉड कौन है, जुपिटर है, और उसको रिप्रेजेंट करता है आर एक्स. मगर ऐसा नहीं था। तो आर एक्स जब आर एक्स का जो रियल मीनिंग था, जो इस एब्रीवेशन का जो रियल मीनिंग था लैटिन वर्ड में अगर बात की जाए तो उसको क्या बोलते हैं, रेसिपी बोलते हैं। तो इसका जो मीनिंग होता है you take, आपको ये लेना है, यानी कि ये वाले इंग्रेडिएंट्स जो है वो आपको लेने हैं, यानी कि खाने हैं या इनटेक करने हैं, या किसी भी तरीके से जो है बॉडी में लेने हैं। नेक्स्ट जो हमारा फोर्थ पार्ट है प्रिस्क्रिप्शन का, यानी कि इंस्क्रिप्शन, तो उसका हम बात करेंगे कि आखिर इस पार्ट में क्या लिखा गया होता है जो है प्रिस्क्राइबर द्वारा या डॉक्टर द्वारा। तो इसमें जो है हम देखते हैं कि हर एक लाइन में जो है प्रिस्क्राइबर जो है एक इंग्रेडिएंट को लिखा होता है। जैसे कि एक लाइन में जो है टैबलेट लिखी गई है, सेकंड लाइन में जो है सिरप लिखा गया है। तो अलग-अलग लाइन में एक नया नया इंग्रेडिएंट लिखा गया होता है, इंग्रेडिएंट यानी कि अलग-अलग ड्रग। तो कुछ समय पे जब ये प्रिस्क्रिप्शन जो है एक कम्प्लेक्स प्रिस्क्रिप्शन होती है तो उस समय है समय पे जो है वो प्रिस्क्रिप्शन के इन सब्सक्रिप्शन के जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है। तो पहला पार्ट जो होता है उसमें हमारा होता है बेस, यानी कि एक एक्टिव मेडिकमेंट। तो एक एक्टिव ड्रग होता है जो असली में, जो रियल में जो है थेरेप्टिक जो है इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करता है, यानी कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है, यानी कि एक जो हो गया वो इंग्रेडिएंट जो कि रियल में कुछ इफ़ेक्ट जो है शो करता है बॉडी पे, यानी कि क्योर करने में हेल्प करता है। तो वहीं दूसरी ओर जो है एडियोवेंट जो है वो ऐड किया जाता है, जो कि फर्स्ट वाले जो इंग्रेडिएंट होता है उसकी जो है थेरेप्टिक इफ़ेक्ट को इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है, तो उसको बोलते हैं सनर्जी सैनर्जिक इफ़ेक्ट। तो सैनर्जिक इफ़ेक्ट में क्या होता है कि एक ड्रग के साथ, एक इंग्रेडिएंट के साथ जो है दूसरा इंग्रेडिएंट भी ऐड किया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि हमारे पास जो है पेन किलर की टैबलेट आती है, तो उसमें हम देखते हैं कि एक डिक्लोफिनेक के साथ जो है पैरासीटामोल जो है वो दोनों एक साथ जो है टैबलेट में अवेलेबल होते हैं। तो इस टाइप के जो क्या होता है कि जो डिक्लोफिनेक है वो हो गया हमारा जो मेन थेरेप्टिक जो इंग्रेडिएंट हो गया, यानी कि एक्टिव या बेस इंग्रेडिएंट हो गया। तो जिसका जो काम है वो पेन को किल करना है, यानी कि वो रियल पेन किलर है। वहीं उसको कुछ जो ऐसे इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए जाएँगे जो कि उसको पकड़े रखेंगे, यानी कि उसके मालिक्यूल्स को पकड़े रखेंगे, जहाँ टैबलेट को शेप देने के लिए, जहाँ उसको ऑर्गेनाइज्ड वे में सेट करने के लिए उसको क्या है व्हीकल का यूज़ किया जाता है, व्हीकल का यूज़ किया जाता है। व्हीकल एक तरह का सॉल्वेंट भी मान सकते हैं। जब हम सस्पेंशन का यूज़ करते हैं तो उसमें हम सॉल्वेंट यूज़ करते हैं, चाहे वो अल्कोहल हो जाए, चाहे वो वाटर हो जाए। तो उस टाइप के जो सब्सटेंस रहते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं, व्हीकल बोलते हैं। तो ये व्हीकल को हम यूज़ करते हैं ताकि उसकी जो है वो वॉल्यूम भी बढ़ जाए। तो वॉल्यूम यानी कि जो है उसका एरिया बढ़ जाए। तो जैसे कि हम देखते हैं कि जो ड्राई सिरप रहता है तो उसमें हम लिक्विड ऐड करते हैं जिसकी उसकी जिससे उसकी जो है वो वॉल्यूम जो है बढ़ जाती है। तो जो उसमें जो लिक्विड हम डाल रहे हैं, चाहे वो डिस्टिल वाटर डाल रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा, वो व्हीकल हो जाएगा। वही अगर एडजुवेंट की बात करें तो एडजुवेंट एक ऐसा इंग्रेडिएंट होता है जो मेन इंग्रेडिएंट का जो थेरेप्टिक इफ़ेक्ट होता है उसको इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे सब्सक्रिप्शन की। तो सब्सक्रिप्शन का जो पार्ट रहता है हमारी प्रिस्क्रिप्शन में, तो उसमें जो है वो फार्मासिस्ट के लिए जो है डायरेक्शंस लिखी रहती हैं फिजिशियन या और कोई डॉक्टर या प्रिस्क्राइबर द्वारा। तो इसमें क्या क्या लिखा होता है, तो सबसे पहले लिखा रहता है डोज किस फॉर्म में जो है दी जाएगी, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में दी जाएगी, चाहे वो टैबलेट या पाउडर फॉर्म में दी जाएगी, तो वो भी मेंशन किया रहता है सब्सक्रिप्शन में फार्मासिस्ट के लिए।
प्रिस्क्राइबर द्वारा, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो फिजिशियन हो तो उसके द्वारा जो है वो लिखा रहता है सब्सक्रिप्शन वाले सेक्शन में कि डोज जो होती है ड्रग की, वो किस टाइम में उसको प्रिपेयर करना है और कैसे डिस्पेंस करना है। Number of dose to be dispensed तो कितनी जो डोज है वो एक दिन में पेशेंट को देनी है तो वो भी उसमें जो लिखा रहता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिग्नेचरा की। तो सिग्नेचरा वाली जो सेक्शन रहती है तो ये सिक्स नंबर पे होती है प्रिस्क्रिप्शन में। तो इसमें हम देखते हैं कि जो डायरेक्शंस जो है वो दी गई होती हैं किसके लिए, पेशेंट के लिए, रिकॉर्डिंग किस बात के लिए कि उसमें क्या क्या मेंशन होता है। तो सबसे पहले होता है क्वांटिटी ऑफ मेडिकमेंट, तो यानी कि कितनी क्वांटिटी में जो है वो ड्रग को लेना है और कितनी उसकी डोज जो है वो लेनी है एक दिन में। तो चाहे वो बीडी लेनी, यानी कि two times a day, T try thrice a day, तीन बार लेनी है दिन में, तो ये सब मेंशन रहता है। उसके बाद how many times a day, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया दिन में कितने बार लेनी है, वो उसमें मेंशन रहता है। What time it should be taken, तो कौन से समय पे लेनी है, सुबह लेनी है, दोपहर को लेनी है, शाम को लेनी है, ये कौन सी सेक्शन में लिखा रहता है, सिग्नेचरा वाली सेक्शन में लिखा रहता है। अगली हम बात करके manner in which it is it is to be administer और अप्लाई, तो किस मैनर में जो है उसको एडमिनिस्टर करना है, वो ओरली लेना है, आई आई बी एम इंजेक्शन के फॉर्म में लेना है, I am injection के फॉर्म में लेना है, तो ये भी उसमें मेंशन रहता है। और साथ में जो है उसको अगर अप्लाई करना है स्किन में जो ऑर्गन पे, तो किस तरह से अप्लाई करना है, ये डायरेक्शंस भी जो है वो पेशेंट के लिए सिग्नेचरा सेक्शन में लिखी रहती हैं। तो जो फार्मासिस्ट का जो है वो ड्यूटी ये बनता है कि जो फार्मासिस्ट है वो एक लेबल जो है वो दवाई के ऊपर चिपका के दे दे या इसको स्टिच करके दे दे, ताकि जो है पेशेंट को वो आसानी से जो है वो याद रहे इंस्ट्रक्शंस और वो दवाई को जो है वो अच्छे से एडमिनिस्टर कर पाए। तो फार्मासिस्ट का क्या वर्क रहता है कि उसको एक स्लिप जो है वो अटैच करनी है, चाहे वो जिसमें वो मेडिसिन या टैबलेट जिस कंटेनर में होंगी तो उसके जो बाहर से उसको एक स्लिप लगा के देनी है जिस पे जो है डायरेक्शंस लिखी हों। नेक्स्ट और लास्ट सेक्शन जो हमारी प्रिस्क्रिप्शन की होती है वो होती है हमारे जो मेडिकल प्रिस्क्राइबर होता है, चाहे वो डॉक्टर जो फिजिशियन जो होगा उसके बारे में होती है। तो सबसे पहले उसके सिग्नेचर होने चाहिए, उसका एड्रेस होना चाहिए और उसका रजिस्ट्रेशन नंबर। तो जो सिग्नेचर होने चाहिए वो हैंड रिटन होने चाहिए, यानी कि जो वो है इंक से जो किए गए होने चाहिए, यानी कि पेन से किए गए होने चाहिए। मगर आज के टाइम पे अगर देखा जाए तो ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो ऐप्स है, यानी कि मोबाइल ऐप्स जहाँ ऑनलाइन जो प्रिस्क्रिप्शन ली जाती है डॉक्टर के डॉक्टर से, तो उसमें जो है उसके हैंड रिटन या हैंड रिटन ना ही PRESCRIPTION होती है, ना ही उसके हैंड सिग्नेचर होते हैं। तो वो सब डिजिटली ही वो अपनी PRESCRIPTION प्रोवाइड करता है थ्रू पीडीएफ या वो कुछ इमेज की फॉर्म में या पीडीएफ की फॉर्म में जो है वो आपको PRESCRIPTION प्रोवाइड करता है। तो उसमें उसका ये होता है कि उनका नाम, एड्रेस वगैरह उसमें मेंशन रहता है और साथ में ही उनका रजिस्ट्रेशन नंबर भी जो है वो उसमें उसमें मेंशन रहता है और ये भी लिखा रहता है कि वो कौन से हॉस्पिटल में जो है प्रैक्टिस करते हैं। तो आज के टाइम पे जो है PRESCRIPTION बहुत हद तक जो है उसका जो पैटर्न है वो भी चेंज हुआ है। तो पहले के टाइम पे ये रहता था कि जो PRESCRIPTION है वो हैंड रिटन होती थी और उसमें जो सिग्नेचर रहते थे। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी ज़रूर दबा दीजिए।